भारतीय सिनेमा में बॉलीवुड या गैंग के एकाधिकार में सेंध लग चुकी है। तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मराठी और भोजपुरी समेत तमाम भाषाओं की फिल्म पूरे भारत में गदर मचा रही है। कमल हासन की विक्रम से लेकर 777 चार्ली हो या फिर आरआरआर और कांतारा, कई भाषाओं की फिल्मों ने पिछले कुछ सालों में जमकर पैसे छापे हैं। भोजपुरी इंडस्ट्री भी इससे अछूती नहीं है। भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री ने कई मास्टर क्लास फिल्में दी हैं। कई बार बॉलीवुड के दिग्गज कलाकारों ने भी भोजपुरी फिल्मों में काम किया है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रीटा और आप देख रहे हैं Nedrick Entertainment. आज के वीडियो में मैं आपको भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की उन पांच फिल्मों के बारे में बताऊंगी जिनका कलेक्शन सबसे ज्यादा रहा था। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर लीजिएगा। आपको भोजपुरी फिल्म्स कैसी लगती हैं ये जरूर बताइएगा। सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भोजपुरी फिल्म में पहले नंबर पर है मनोज तिवारी की फिल्म ससुरा बड़ा पैसा वाला। साल 2004 में ये फिल्म रिलीज हुई थी और ये मनोज तिवारी के साथ साथ लीड एक्ट्रेस रानी चैटर्जी की भी डेब्यू फिल्म थी। मनोज तिवारी की इस फिल्म में मेकर्स ने मात्र 30 लाख रुपए लगाए थे और जबकि इस फिल्म पर्दे पर दर्शकों ने मनोज तिवारी का चेहरा देखा तो मनोज तिवारी और फिल्म के मेकर्स मालामाल हो गए। मनोज तिवारी की पहली ही फिल्म ने 36 करोड़ रुपए का बिजनेस कमाया था। इसी फिल्म से मनोज तिवारी ने इंडस्ट्री में अपनी पहचान बना ली थी। हमारी इस लिस्ट की दूसरी फिल्म है गंगा। इस फिल्म को अमिताभ बच्चन के पीए ने प्रोड्यूस किया था, जिसके कारण अमिताभ बच्चन ने बिना पैसे लिए ही इस फिल्म में काम किया था। एक तरह से ये फिल्म अमिताभ बच्चन की डेब्यू फिल्म थी। इसमें हेमा मालिनी, नगमा, मनोज तिवारी और रवि किशन भी मुख्य भूमिका में थे। 2006 में रिलीज हुई कम बजट में बनी इस फिल्म ने करीब 35 करोड़ रुपए का बिजनेस किया था। सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म की लिस्ट में तीसरे नंबर पर है फिल्म प्रतिज्ञा। 2008 में रिलीज हुई ये फिल्म एक म्यूजिकल ड्रामा फिल्म थी, जिसमें पवन सिंह और दिनेश लाल यादव निरहुआ पहली बार साथ नजर आए थे। ये फिल्म 78 लाख के बजट में बनी थी और इस फिल्म ने लगभग 22 करोड़ रुपए कमाए थे। उस वक्त इस फिल्म का क्रेज हर तरफ था। दर्शकों को ये फिल्म काफी ज्यादा पसंद आई थी। अगली भोजपुरी फिल्म है बॉर्डर। 2018 में ये फिल्म रिलीज हुई थी, जिसमें दिनेश लाल यादव निरहुआ और आम्रपाली देबू लीड रोल में थे। ये फिल्म बेहद कम बजट में बनी थी, लेकिन रिलीज होने के बाद 19 करोड़ रुपए की कमाई करके सबको पीछे छोड़ दिया। संतोष मिश्रा के निर्देशन में बनी इस फिल्म ने हर ओर झंडे गाड़ दिए थे। ये निरहुआ के करियर की हिट फिल्मों में से एक है। हमारी इस लिस्ट की पांचवी और अंतिम फिल्म है क्रैक फाइटर। फिल्म में पवन सिंह और संचिता बनर्जी पहली बार एक साथ नजर आए थे। वहीं साउथ के बड़े एक्टर प्रदीन सिंह ने भी इस फिल्म में काम किया था। मात्र साढ़े तीन करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने लगभग सत्रह करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। इस फिल्म में एक्ट्रेस की जमकर तारीफ हुई थी। उन्होंने अपनी किरदारों में जान फूंक दिया था और शायद यही कारण था कि ये फिल्म ब्लॉकबस्टर रही थी। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।